इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आपका एसबीआई बैंक यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट है और आप जो है एसबीआई बैंक का स्टेटमेंट निकालना चाहते हो नेट बैंकिंग के थ्रू, तो किस प्रकार से जो है आप स्टेटमेंट निकाल सकते हो, स्टेटमेंट निकालने के लिए आपको क्या प्रोसेस फॉलो करना है।
फ्रेंड्स, सबसे पहले जो है आपको अपने फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको जो यहाँ पे सर्च बार में टाइप करना है ऑनलाइन एसबीआई। यहाँ पे जो है आप देख सकते हो मैंने जो यहाँ पे टाइप कर दिया है ऑनलाइन एसबीआई। आपको यहाँ पे ऑनलाइन एसबीआई टाइप कर देना है। जैसे ही आप ऑनलाइन एसबीआई टाइप करोगे आपके सामने जो है ये वेबसाइट आ जाएगा, State Bank of India online S B I dot S B I. तो सिंपली से आपको इस वेबसाइट पे क्लिक करना है। यहाँ पे जो है आपको ऑप्शन दिखाएगा पर्सनल बैंकिंग, कॉर्पोरेट बैंकिंग। तो यहाँ पे जो है आपको पर्सनल बैंकिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपको लॉगिन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपसे मांगेगा यूज़र नेम, पासवर्ड। तो ये जो यूज़र आईडी और पासवर्ड है ये आपने पहले ही सेट कर रखा है, तो आपको यहाँ पे अपना यूज़र नेम और पासवर्ड एंटर करना है। अदरवाइज़ अगर आपने अभी तक इंटरनेट बैंकिंग का आईडी पासवर्ड जनरेट नहीं किया है तो आपको जो है इस पर क्लिक करना होगा new user register here active. तो आपको जो है इस पर क्लिक करके इसमें रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन करने से पहले आपको एक बात ध्यान रखनी है, इसमें जो है आपको डेबिट कार्ड अवश्य लगेगा। डेबिट कार्ड आपका इसमें अवश्य लगेगा इंटरनेट बैंकिंग में रजिस्ट्रेशन करते टाइम। तो यहाँ पे जो है मैंने ऑलरेडी यूज़र नेम और पासवर्ड सेट कर रखा है, तो मैं यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड एंटर कर देता हूँ। यूज़र नेम और पासवर्ड एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे ये कैप्चा कोड फिलअप करना है। कैप्चा कोड फिलअप करने के बाद आपको जो यहाँ पे दिखेगा लॉगिन। सिंपली से आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करोगे यहाँ पे जो है आपको वन टाइम पासवर्ड आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओ टी पी पहुँच जाएगा। वो ओ टी पी आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। जैसे ही आप ओ टी पी पे इंटर कर दोगे तो यहाँ पे आपको सबमिट करना होगा। सबमिट जैसे ही आप यहाँ पे सबमिट करोगे आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार का ऑप्शन शो करेगा। यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे अकाउंट डिटेल शो करेगा, यानी आपकी जो नेट बैंकिंग है लॉगिन हो जाएगा। तो सिंपली से आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे हैंड आपको दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा अकाउंट स्टेटमेंट। यहाँ पे आप देख सकते हो अकाउंट स्टेटमेंट, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पे जो है आपका अकाउंट नंबर शो करेगा और यहाँ पे जो है आपको डेट सेलेक्ट करनी है, किस डेट से किस डेट तक आप स्टेटमेंट लेना चाहते हो, या मंथ वाइज भी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे आप लास्ट सिक्स मंथ यहाँ पे आप स्टेटमेंट download कर सकते हो डायरेक्टली। तो यहाँ पे मैं बाय डेट यहाँ पे सर्च करना चाहता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ एक नवंबर और एंड डेट यहाँ पे तेरह नवंबर। तो यहाँ पे मैंने गो पे क्लिक किया तो कुछ इस प्रकार से जो है मेरे सामने स्टेटमेंट ओपन हो जाएगी। यहाँ पे जो है आप देख सकते हो स्टेटमेंट। तो यहाँ पे statement download आपको कैसे करनी है, तो सिंपली से आपको यहाँ पे दिखेगा प्रिंट, आपको इस पे क्लिक करना होगा प्रिंट पे। प्रिंट पे जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो आपकी जो स्टेटमेंट है कुछ इस प्रकार से यहाँ पे आ जाएगी। यहाँ पे आपको दोबारा से प्रिंट पे क्लिक करना है। जैसे आप प्रिंट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपकी स्टेटमेंट कुछ इस प्रकार से शो करेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो आपका अकाउंट नंबर, आपका I F S C code और आपका जो ब्रांच के बारे में सारी जानकारी, आपका नाम वगैरह, आपको सारी डिटेल आपकी अकाउंट की स्टेटमेंट पे शो करता है। तो आपका फर्स्ट पेज में शो करेगा डिटेल और यहाँ पे आपको नीचे दस पाँच ट्रांजैक्शन दिखाएगा। फिर आपको जो है पेज वाइज आपकी ट्रांजैक्शन यहाँ पे शो करेगा, स्टेटमेंट आपको यहाँ पे दिखाएगा। तो कुछ इस प्रकार से जो है आपको थ्री डॉट पे क्लिक करके सेव एस पी डी एफ पे क्लिक करके यहाँ पे जो है आपको दिखा रहा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और यहाँ पे आपको लिख लेना है स्टेटमेंट, यहाँ पे स्टेटमेंट और मैंने यहाँ पे सेव कर दिया। तो यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट है कुछ इस प्रकार से सेव हो चुकी है, यानी डाउनलोड यहाँ पे हो चुकी है। तो कुछ इस प्रकार से जो है आप अपनी स्टेटमेंट निकाल सकते हो घर बैठे ही। आपको जो है होम ब्रांच में जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, नहीं आपको कोई भी चार्ज देने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे जो है बिल्कुल आसानी।